दोस्तों, The Praise of Chimney Sweepers इस टाइटल का मतलब है Chimney Sweepers की प्रशंसा। दोस्तों, ये ऐसे 1822 में पब्लिश हुई थी, जो Charles Lamb का एक मोस्ट पॉपुलर कलेक्शन में से एक था। दोस्तों, इस ऐसे में Charles Lamb ने उन छोटे-छोटे बच्चों के बारे में बताया है जो लंदन में चिमनी होती है जिसमें लोग आग जलाते हैं, उसे साफ करने का काम करता है और जिसके बदले में इन Chimney Sweepers को पैसे मिलते हैं। दोस्तों, सुबह सुबह ये Chimney Sweepers अपने घर से निकल पड़ते हैं स्वीप स्वीप की आवाजें निकालते हुए। Chimney Sweepers जो कि छोटे-छोटे बच्चे हैं और वे जब सुबह सुबह स्वीप स्वीप की आवाजें निकालते हैं तो ऐसा लगता है कि मानो चिड़िया चहचहा रहे हो। इन Chimney Sweepers को Lamb dim specks, poor bloods and innocent blackness कहकर पुकारता है। Charles Lamb का कहना है कि ये जो Chimney Sweepers है इनका काम बड़ा जोखिम भरा है और इस काम को करने के लिए होशियारी के साथ साथ धैर्य की भी जरूरत होती है। Charles Lamb कहता है कि जब वे छोटे थे तब वे सोचते थे कि ये जो छोटे-छोटे Chimney Sweepers है वे कैसे चिमनी साफ करते करते चिमनी से बाहर निकलते थे। Lamb को आश्चर्य होता था कि Chimney Sweepers नीचे से चिमनी में कैसे जाते हैं और कैसे उसे साफ करते करते चिमनी के सबसे टॉप पर पहुंच जाते हैं। दोस्तों, Charles Lamb इन Chimney Sweepers के प्रति बड़ा सिंपैथी रखता है क्योंकि इन Chimney Sweepers का काम बड़ा खतरनाक है, क्योंकि अगर कोई Chimney Sweepers चिमनी को साफ करते हुए उसमें फंस जाए तो उसकी जान भी जा सकती है और इस काम को करने के लिए वे छोटे-छोटे Chimney Sweepers अपने जान को भी जोखिम में डाल देता है। आगे Lamb दूसरों को कहता है कि अगर कभी भी किसी को भी सड़कों पर कोई Chimney Sweepers मिल जाए तो उसे कुछ ना कुछ डोनेट करे, मतलब कुछ ना कुछ दान में दे, क्योंकि वे हमारे दान के पात्र है। क्योंकि दोस्तों, लंदन में हर किसी के किचन में चिमनी होते हैं जहां आग जलाया जाता है और अगर Chimney Sweepers नहीं होते तो हर किसी के घर में धुआं होंगे, क्योंकि चिमनी धुएं से भर जाएगा और जिसे साफ करने के लिए Chimney Sweepers जो कि छोटे-छोटे बच्चे होते हैं उनकी जरूरत पड़ेगी। दोस्तों, चिमनी इतना पतला होता है कि जिसमें कोई बड़ा व्यक्ति प्रवेश नहीं कर सकता और जाहिर सी बात है कि अगर चिमनी साफ नहीं होंगे तो धुएं से घर का हालत कुछ सही नहीं होंगे। तो पोएट ने इसीलिए Chimney Sweepers को हमारे दान का पात्र कहा है। Charles Lamb आगे कहता है कि ये जो Chimney Sweepers है वे चिमनी को हर रोज साफ करते होंगे तो ऑब्वियसली उनके नाक से गले से होकर के धुआं चले जाते होंगे, तो वे Chimney Sweepers अपने गले को साफ कैसे रखते होंगे। फिर Charles Lamb को पता चलता है कि वे लोग अपने गले को साफ रखने के लिए अक्सर स्लॉप ससाफ्रास पीते हैं और ये ड्रिंक इन Chimney Sweepers का फेवरेट ड्रिंक में से एक है। बट Lamb कहता है कि मैंने कभी भी इस ड्रिंक को नहीं पी है। Lamb कहता है कि इस स्लॉप का सबसे बेस्ट क्वालिटी मिस्टर रेड नाम का एक पर्सन बेचता है।
दोस्तों, Charles Lamb आगे कहता है कि इन Chimney Sweepers के लिए एक चैरिटी शो ऑर्गेनाइज करनी चाहिए ताकि ये अपना काम और भी अच्छे से करे और फ्यूचर में हमारे घरों में कोई घटना ना घटे। लैम का कहने का मतलब है कि हम इन Chimney Sweepers की वजह से चिमनी में आग लगने से भी बच जाते हैं और जिससे हमें फायर ब्रिगेड को भी बुलाना नहीं पड़ेगा। Charles Lamb को गुस्सा आता है जब सड़क पर चल रहे लोग उस पर हंसते हैं, लेकिन अगर कोई चिमनी साफ करने वाला बच्चा उस पर हंसता है तो उसे बुरा नहीं लगता, क्योंकि एक बार लैम सड़क पर चलते चलते गिर पड़ा तो एक चिमनी साफ करने वाला बच्चा लैम को देख जोर जोर से हंसने लगा। वो बच्चा इतना हंसा कि हंसते हंसते उसकी आंखों में आंसू आ गया, लेकिन लैम उस Chimney Sweepers के हंसने का बुरा नहीं माना। इनफैक्ट लैम खुश हुए कि मेरी वजह से किसी Chimney Sweepers का एंटरटेन हुआ। Charles Lamb आगे कहता है कि जो सुंदर वुमेन्स हैं वे अपने सुंदर दांतों का दिखावा करते हैं, मतलब शो ऑफ करते हैं, और जो Charles Lamb को बिल्कुल पसंद नहीं है। लेकिन दूसरी ओर Charles Lamb इन Chimney Sweepers के दांतों के बारे में बुरा नहीं कहता। आगे लैम इन Chimney Sweepers के बैकग्राउंड के बारे में बताता है। लैम का मानना है कि Chimney Sweepers में से कुछ रिच फैमिली से बिलोंग करते होंगे, लेकिन शायद बचपन में ही उसे किडनैप कर लिया होगा और बाद में उन्हें भूख के कारण Chimney Sweepers बनना पड़ा। पोएट एक घटना के बारे में बताता है कि एक बार एक रिच पर्सन ने कुछ Chimney Sweepers को अपने घर चिमनी साफ करने के लिए बुलाया, तो उसमें से एक चिमनी साफ करने वाला बच्चा एक सुंदर से बेड पर सो गया, ये भूलकर कि वे एक चिमनी स्वीपर है और इस हरकत के लिए उसे दंड भी मिल सकता है। तो पोएट इस घटना के जरिए हमें ये बताना चाहता है कि यदि वह Chimney Sweepers किसी पुअर फैमिली से बिलोंग करता तो वे उस शाही बेड पर सोने का साहस नहीं करता। लैम कहता है कि शायद कभी जब वह Chimney Sweepers एक बेबी रहे होंगे तो तब उसकी माँ या आया उसे ऐसे ही बेड पर सुलाते होंगे, और अब जब उस चिमनी स्वीपर ने उसी तरह का बेड देखा तो वे खुद को रोक नहीं पाए। लास्ट में Charles Lamb अपने एक दोस्त के बारे में बताता है जिनका नाम है जेम्स वाइट। लैम कहता है कि जेम्स वाइट एक दयालु पर्सन था जो Chimney Sweepers के प्रति बड़ा हमदर्दी रखता था। लैम का कहना है कि जेम्स वाइट हर साल बड़ी संख्या में Chimney Sweepers को भोजन कराता था और भोजन के दौरान जेम्स वाइट खुद उन Chimney Sweepers के पास जाता और उसे कुछ ना कुछ और खाने को देता और अधिक से अधिक खाने को कहता। Charles Lamb कहता है कि बड़े दुख की बात है कि जेम्स वाइट की डेथ हो गई और अब उनके जैसा कोई नहीं है जो इस प्रथा को आगे बढ़ाए।